Hello friends, welcome to AK Invest Academy. आज की वीडियो में थोड़ा बात करते हैं कि आईटी इंडेक्स ने क्या ताबड़तोड़ तेजी दिखाई है यार। साढ़े चार परसेंट इंडेक्स बढ़ गया, वो भी एक ही दिन में। ऐसा आसानी से नहीं होता, बट अगर हम देखें तो पीछे की कहानी भी कुछ बयां करती है कि जितनी ज़्यादा कंसोलिडेशन होती है ना, जो यहाँ पे हुई है इस रेंज के अंदर, इस 5000 पॉइंट की रेंज के अंदर ये इंडेक्स पिछले डेढ़ साल से घूम रहा है। तो जितनी ज़्यादा कंसोलिडेशन होती है और जितने लंबे टाइम के लिए होती है तो ब्रेकआउट एंड अप मूव इतने स्ट्रांग ही आते हैं। बट स्टिल ये जो साढ़े चार परसेंट का इंडेक्स पे मूव है ना, ये मेरी एक्सपेक्टेशन से कहीं ज़्यादा है। आज जब मैं सुबह उठा तो यार मैंने देखा कि आईटी इंडेक्स खुलते ही दो परसेंट ऊपर था। फिर यार देखा कि कल भी डेढ़ दो परसेंट बढ़ चुका है, तो आज कितना बढ़ जाएगा, और दो परसेंट की जगह ढाई परसेंट, तीन परसेंट, स्ट्रांग लग रहा है तो बढ़ता जाएगा। लेकिन आप इस इंडेक्स की मूवमेंट देखिए पूरी इंट्राडे में, ये लगातार ऊपर गया है। मतलब शुरू से लेकर अंत तक इसका इतना स्टीप अपवर्ड स्लोपिंग कर्व है कि आप देख के हैरान हो जाएंगे कि इतना स्ट्रांग इंडेक्स है कि ऑलमोस्ट अपने हाई के आसपास ही बंद हुआ है। तीस हज़ार नौ सौ पैंतालीस के आसपास ये बंद हुआ है। अब अगर मैं आपको ये ब्लैक लाइन से दिखाऊं तो ये एक रेजिस्टेंस लाइन है, रेजिस्टेंस एरिया कह सकते हैं, इकतीस हज़ार दो सौ से लेकर इकतीस हज़ार छह सौ के बीच है। इस 400 पॉइंट की रेंज के अंदर एक रेजिस्टेंस मिल सकता है यहाँ पे, जहाँ से थोड़ा सा रिट्रेसमेंट या फिर इस एरिया के आसपास ही कंसोलिडेशन हो एंड then फिर दोबारा से ब्रेकआउट करे। एंड इस बार मुझे पक्का लग रहा है कि ये ब्रेकआउट करेगा इस रेजिस्टेंस को भी। जिस हिसाब से आज इतनी स्ट्रॉन्ग कैंडल बनी है ना, तो यार ये छोटी बात नहीं है। एंड इसका ब्रेकआउट होना इस बार लगभग तय है। एंड जो बड़े-बड़े important resistance and support levels होते हैं वो कभी एक बार में टूटते भी नहीं हैं। तो एक बार यहाँ पे, एक बार यहाँ पे रेजिस्टेंस ले चुका है, अब तीसरी बार है। एंड सपोर्ट भी इस एरिया पर, ये नीचे वाली जो लाइन है इसमें चार बार ले चुका है। तो और जिस हिसाब से अगर मैं आपको मंथली चार्ट पर लेकर चलूं तो आपको कहानी कुछ और ही दिखेगी। मंथली चार्ट पर लेकर चलूं तो आपको दिखेगा कि यहाँ पे तो यार ये तो कहानी कुछ और है। मैं यहाँ से देखूं तो अभी ऐसा लग रहा है तो तेजी तो स्टार्ट ही नहीं हुई है, पहले इसको इस लाइन को क्रॉस तो करने जो, तो देखना क्या ताबड़तोड़ तेजी आती है इस इंडेक्स में। अगर आप यहाँ देखो तो ये काफी लंबा कंसोलिडेशन है, दिसंबर 21 से लेकर अभी तक ऑलमोस्ट 20 महीने हो चुके हैं इस कंसोलि-, इस फॉल और कंसोलिडेशन को मिला के। तो बबुआ लगता है कि अभी तो तेजी चालू ही नहीं हुई, जैसे ही ये लाइन क्रॉस होगी तो इसकी मूवमेंट काफ़ी स्ट्रांग आ सकती है ऊपर की तरफ। मैं स्टिल बुलिश हूँ इस इंडेक्स में, ऑल्दो मैंने एक लॉट को जो नीचे के प्राइस पर लिया हुआ था उसको बुक कर लिया है आज, एक और लॉट ऊपर के प्राइसेस पर पड़ा है, इसके लिए मैं थोड़ा वेट करूँगा। आ, मैंने सब कुछ टेलीग्राम चैनल पर अपडेट किया है जब भी मैंने एग्जिट ली है। अब यार इतनी तेज़ी के बाद ना सिर्फ एक आईटी इंडेक्स ही ऐसा लगता है जो नीचे के लेवल पर है, बाकी तो सब अपना ऑल टाइम हाई पे चल रहे हैं। तो समझ भी बहुत आसानी से नहीं आता यार कि यहाँ पे अब आ, कौन से ईटीएफ में एंट्री करनी चाहिए। अब मैं आपको एक और चीज़ दिखाऊं तो टीसीएस और इन्फोसिस जो इसके मेन कंट्रीब्यूटर हैं, 50% कंट्रीब्यूट करते हैं। टीसीएस भाई सब हाथी है ये, एंड इतने बड़े जायंट ने भी इतनी बड़ी मूव दिखाई है, कितनी सवा पाँच परसेंट की, यह छोटी बात नहीं है। डंडा खड़ा है यहाँ देखो। और इन्फोसिस ये भी साढ़े चार परसेंट ऊपर, और इसने आज ही अपने इस गैप को फिल किया है। ऑल्दो आईटी इंडेक्स ने काफ़ी पहले पूरा कर लिया था। यही एक रीज़न है जिसकी वजह से मैं ITBees को प्रेफर करता हूँ over any heavy weight IT individual stock as well. अगर मैं आपको थोड़ा डिटेल में दिखाऊं तो आपको दिखेगा एक चालाकी हुई थी कल इस इंडेक्स में। अब यहाँ देखोगे तो यहाँ पे एक रेजिस्टेंस का एरिया था, इस इंडेक्स ने एक काफ़ी अच्छी अपमूव दिखाई कल, एंड वहाँ से ऊपर उनतीस हज़ार नौ सौ का हाई दिखा के उनतीस छः सौ पे बंद हुआ। तो कई लोगों को यहाँ लगा होगा यार यहाँ पे फिर से इसने रेजिस्टेंस ले लिया है, कईयों ने शॉर्ट पोजीशन बना ली होगी या कईयों ने कल ही प्रॉफिट बुक कर लिया होगा। देखो मार्केट में बने रहना कितना इंपॉर्टेंट है वो आज की कैंडल बताती है। आज गैप अप हुआ, मतलब ये जो ये इसका हाई था कल उसके आसपास तो ओपन है, 900 का कल हाई था, आठ सौ सैंतालीस का आज ओपन है, तो ये गैप अप हुआ एंड पूरा दिन इतना स्ट्रांग रही भाई साहब ये इंडेक्स कि कभी भी मुझे नीचे आता हुआ नहीं दिखा। मैंने जब एग्जिट लिया तो तीस छः सौ सात सौ के आसपास था ये इंडेक्स, एंड मुझे लग रहा था कि इकतीस हज़ार तक आए तो थोड़ा देखते हैं, बट क्योंकि हैवी वेट्स भी काफ़ी बड़े हुए हैं, गैप अप भी हुआ था एंड इतनी बड़ी स्ट्रॉन्ग कैंडल्स के बाद थोड़ा सा ऊपर जाके या यहीं से थोड़ा साइडवेज और कंसोलिडेशन स्टार्ट हो जाता है। तो मैंने सोचा यार यहाँ पे एक एग्जिट ले लेते हैं एक लॉट में, एक लॉट अपने पास पड़ा है और जो बाद में देखेंगे, आ, वो तो अभी निकाला नहीं मैंने, आ, और तब तक एनालाइज भी कर लेंगे यार कि यहाँ पे कंसोलिडेशन के बाद ये नीचे की जर्नी है या ऊपर ही होगा। अब तो दिख रहा है इस स्ट्रॉन्ग अप मूव के बाद एंड जैसे नैस्डैक एंड ग्लोबल मार्केट्स भी चल रही हैं, वहाँ की आईटी टेक कंपनीज भी, कि इस बार ये इकतीस दो सौ से छः सौ का रेजिस्टेंस ज़रूर पार होगा। एंड इसके बाद जो कम से कम टारगेट मुझे लगता है वो मंथली चार्ट पर दिखाता हूँ, जो इसका हाई है ना, ये वाला हाई उनतालीस हज़ार चार सौ छियालीस इंडेक्स पे, एक कम से कम टारगेट लगता है मेरे को। यहाँ से देख रहे हो, ये जब पिछली बार चला था इंडेक्स, इतना बड़ा कंसोलिडेशन का फेज था, फिर यहाँ से जब चलना स्टार्ट हुआ पंद्रह हज़ार, मतलब ग्यारह हज़ार तो लो था, अगर ये वाली कैंडल मैं देखूं तो पंद्रह हज़ार के आसपास से चलना शुरू हुआ था और चालीस हज़ार पर रुका था। एंड अगर हम कहते हैं कि इन्फोसिस, टीसीएस जैसे कंपनीज कॉन्टिन्यूस कंपाउंडर हैं, ये कंपाउंडर तभी बने रह सकते हैं जब इसकी सीएजीआर मेंटेन हो। तो ये डेढ़ साल की भरपाई करनी है तो ये तो मिनिमम टारगेट है, इससे ऊपर भी काफ़ी जाएगा आने वाले टाइम में आईटी सेक्टर। आ, मैं इसमें बुलिश हूँ एंड टाइम टाइम पे इस पे पोजीशन बनाता रहूँगा एंड अपडेट करता रहूँगा अपने टेलीग्राम चैनल पर। होप आप सबको ये वीडियो पसंद आई हो। अगर ऐसा है और आपको कुछ सीखने को मिला है तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए इस वीडियो को। यूट्यूब को भी बता दीजिए कि ये वीडियो कितनी इंपॉर्टेंट है ताकि उसका एल्गोरिदम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में स्प्रेड करे इस वीडियो को। Thanks for watching the video guys. This is Amanpreet signing off. Take care, bye bye.